हरियाणा के घरौंडा विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस कैंडिडेट वीरेंद्र राठौर ने चुनावी रैली में कहा कि मैं कुनबों के हिसाब से नौकरियां लगवाऊंगा। मुझे पता है कि यह हिमालय चढ़ने जितना कठिन है, लेकिन मैं हिमालय चढ़ने का साहस रखता हूं। इसके साथ ही उन्होंने घरौंडा के भाजपा उम्मीदवार निवर्तमान विधायक हरविंदर कल्याण को चेतावनी देते हुए कहा कि अक्टूबर में जब सरकार बनेगी तो हैफेड विभाग की सभी फाइलें खोली जाएंगी। उन्होंने यहां तक कहा कि सभी मामलों की कान मरोड़कर जांच कराई जाएगी। इससे पहले भी कांग्रेस के पांच उम्मीदवारों के बयान वायरल हुए थे। एक बयान फरीदाबाद एनआईटी से कांग्रेस उम्मीदवार नीरज शर्मा का था और दूसरा बयान असंध से कांग्रेस उम्मीदवार शमशेर सिंह गोगी का था। एक वीडियो में शमशेर सिंह गोगी कह रहे थे कि सरकार बनेगी तो पहले अपने घर भरेंगे। दूसरे वीडियो में नीरज शर्मा कह रहे थे कि 50 वोट पर एक नौकरी दी जाएगी। राठौर ने कहा कि कमिश्नर को कहिए कि वह डेपुटेशन पर आए, वह दिल्ली जाने की तैयारी करे। सत्ता में आने के बाद सरकार किसी को नहीं छोड़ेगी। कमिश्नर मंडी में जाकर किसी का खाता खुलवा देते हैं। मैंने मंडी के आड़तियों से कहा कि अगर पांच साल में मेरी मंडी की किसी भी प्लेट पर कोई इंस्पेक्टर लग गया तो मेरा नाम वीरेंद्र सिंह नहीं। हमारे व्यापारी भाई अगले पांच साल से खुलकर अपने व्यापार को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। कांग्रेस के राज में अगर किसी व्यापारी भाई के साथ कोई अन्याय या परेशानी हुई तो VirendraSinghRathaur व्यापारियों के साथ खड़े रहेंगे। वहीं फरीदाबाद एनआईटी से कांग्रेस उम्मीदवार पूर्व विधायक नीरज शर्मा ने एक जनसभा में कहा, भैया सबकी आज्ञा ले ली, भाई ने खुला चैलेंज कर दिया है। हुड्डा साहब को दो लाख नौकरी देनी है, मुझे जिताकर भेज दो, दो हजार का कोटा मिलेगा और पचास वोट पर एक नौकरी मिलेगी। इसके अलावा उन्होंने एक और बयान देकर कहा कि जिस गांव में ज्यादा डब्बा भरेगा उस गांव में ज्यादा नौकरी मिलेगी। यह मेरा फैसला नहीं, यह सबका फैसला है, कल को मेरे ऊपर मत थोपना। इसी के साथ फरीदाबाद से कांग्रेस उम्मीदवार लखन सिंगला ने कहा कि कितने नौजवानों को नौकरी दूंगा, विधानसभा से ये आप सोच नहीं सकते। हरियाणा की नौकरी की जो लिस्ट जाएगी, किसी के पचास लोग जाएंगे तो लखन सिंगला के सौ जाएंगे। वहीं हरियाणा चुनाव में rahul gandhi को पहले दौरे पर ही कांग्रेस नेताओं की बड़बोली बयानबाजी पर सफाई देनी पड़ी थी। हिसार रैली में rahul gandhi ने कहा था कि सबसे जरूरी बात सुनिए, जो दो लाख नौकरियां दी जाएंगी हरियाणा के युवाओं को दी जाएंगी, ये हर एक जाति को सबको फेयरनेस के साथ इक्वली बराबर में दी जाएंगी। हरियाणा की हर एक जाति को ये नौकरी मिलेगी। N1 Live की खास खबर।